नमस्कार एंड welcome to Samadhan. Friends, जैसा कि आप थंबनेल पर देख रहे हैं, ICAR Indian agriculture research institute, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, तो इसके तरफ से जो वैकेंसी निकाला गया था IARI Indian agriculture research institute, पद का नाम था टेक्नीशियन फर्स्ट, और ये ग्रुप सी का जॉब था, पे लेवल सेवन है इसका। तो इसका जो आवेदन करने का अंतिम तिथि था उसको 10 जनवरी निर्धारित किया गया था, लेकिन आज 10 जनवरी है और बहुत से स्टूडेंट ने अभी तक अपना फॉर्म अप्लाई नहीं किया था, तो उनको कहीं ना कहीं लग रहा है कि वो अब आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो उनके लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। जैसा कि यहाँ पे आप थंबनेल पे देख सकते हैं बिग ब्रेकिंग न्यूज़, तो बिल्कुल ये बिग ब्रेकिंग न्यूज़ ही है, क्योंकि जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसका, यहाँ पे लास्ट डेट के जो एक्सटेंड किया गया है उसके रिगार्डिंग एक नोटिफिकेशन आया है, तो उसको हम लोग जानेंगे कि कब तक आप, आपका लास्ट डेट जो है एक्सटेंड किया गया है। और वैसे में जब इसका पहले से एग्ज़ाम निर्धारित डेट है कि 25 जनवरी से इसका 25 जनवरी से आपका एग्ज़ाम होगा, तो क्या अब जो एग्ज़ाम डेट है उसको भी आगे बढ़ाया जा सकता है? तो इन सारी चीज़ों को हम लोग इसमें क्रिस्टल क्लियर करने वाले हैं इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो मुझे उम्मीद है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर ही लिए होंगे। फिर भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नेक्स्ट अपडेट के लिए जुड़ जाइए। और चलिए मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलता हूँ, क्या कुछ अपडेट निकल के आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो IARI का वेबसाइट है, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसका वेबसाइट हमने ओपन कर लिया है और यहाँ पे आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, जो ये फ्लैश न्यूज़ आ रहा है, इसमें आपको स्क्रॉल करके नीचे दिखाता हूँ क्या अपडेट आया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, जो ये है, ये न्यूज़ जो अभी आपको अपडेट हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे क्लियर आपको दिखाई दे रहा होगा, application portal for recruitment of technician T one post at various institute of ICAR Indian agriculture research institute. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्लियर आपको दिख रहा होगा, extension of last date for submission of recruitment application till January बीस दो हज़ार बाईस, यानी कि आपका जो आवेदन करने का अंतिम तिथि है इसको एक्सटेंड करके यहाँ पे क्लियर आप देख सकते हैं, इसको एक्सटेंड करके आपका जो है ये आपका एक्सटेंड करके यहाँ पे 20 जनवरी तक डेट किया गया है, जो कि लास्ट डेट 10 जनवरी तक ही था। तो ये बहुत बड़ी अपडेट है, जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये न्यू अपडेट ही है, आज ही के डेट में आया है। और यहाँ पे क्लियर देख सकते हैं आप 20 जनवरी तक इसको बढ़ाया गया है। तो अब ऐसे में सबसे बड़ा सवाल आता है कि क्या 25 जनवरी से ही एग्जाम होगा इसका? तो जैसे कि आप सबको पता है कि देश में कोरोना काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, जो न्यू वेरिएंट है ओमिक्रॉन, तो इसके मद्देनज़र मुझे नहीं लगता कि अब 25 जनवरी से एग्जाम कंडक्ट होगा, क्योंकि 20 जनवरी तक तो फॉर्म ही इसका फिलअप किया जाएगा। तो जो भी आवेदन नहीं किए हैं वो अपना आवेदन कर लें। और वही बात करें कि क्या अब इसका एग्जामिनेशन का संभावना कब तक है, तो देखो मुझे तो लगता है कि फरवरी तक तो आपका एग्ज़ाम होगा नहीं, तो आपका फेब में एग्जाम नहीं होगा। मुझे लगता है कि अब मार्च मार्च तक आपका एग्जाम टल सकता है, मार्च या अप्रैल में आपका ये एग्जाम जा सकता है जैसा मुझे लगता है। और अगर कोरोना की स्थिति सही रही तो ये हो सकता है कि फरवरी लास्ट तक हो, लेकिन मुझे अब नहीं लगता है कि फरवरी में या उससे पहले कभी ये एग्ज़ाम कंडक्ट हो सकता है। तो बिल्कुल आप जो भी फॉर्म नहीं भरे हैं बीस तारीख तक अपना भर लें, और जो आपका एग्ज़ाम का संभावना जहाँ तक है वो आपका मार्च या अप्रैल में कंडक्ट किया जा सकता है। तो ये था आज का अपडेट, मुझे लगा कि आपको अपडेट कर देना चाहिए। तो आई थिंक ये आपका जो डाउट है कि एग्ज़ाम जो है इसका अब डेट एक्सटेंड होगा, उसका भी उसके रिगार्डिंग भी आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। जैसे ही नोटिफिकेशन आता है मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो अगर फिर भी कोई आपको डाउट हो गया है, इसमें डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। और अगर ये अपडेट अच्छा लगा है तो नेक्स्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए और वीडियो को हो सके तो शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक इसी नोट्स के साथ ये है वीडियो का अंत। Thanks for listening and I always say God bless you all.